ऐसे बहुत कम लोग हैं, जो किसी भी परिस्थिती में वैसे ही रहेंगे, जैसे वो हैं। मैं किसी और शहर में था, जिसका नाम भी न से शुरू होता है। मैं आंदर प्रदेश के निलोर शहर में बात कर रहा था। स्कूल स्टुडेंट्स के एक बड़े समूँ से, फिर मैंने कहा कि कोई सवाल हो तो पूछिए। एक 14 साल की लड़की ने खड़े ओकर पूछा, सद्गुरू, कहते हैं कि राम अयोध्या से श्रीलंका तक पैदल गए थे। क्या ये प्रैक्टिकल है कि कोई आयोध्या से श्रीलंका तक पैदल चलके जाए या ये सिर्फ एक कहानी है। मैंने उसे देखकर कहा, देखो तुम अभी छोटी बच्ची हो, कुछ सालों बाद तुम एक पती खोज लोगी, जब तुम्हें पती मिलेगा, तो क्या तुम ऐसा पती चाहोगी, जो मान लो कि तुम कहीं खो गई, वो अंतिम छोड तक तुम्हें ढूणने जाएगा, या जो ये सोचे कि ये प्रैक्टिकल नहीं है, और अपने पडोस में ही कोई प्रैक्टिकल सोलूशन ढूण ले, तुम्हें कैसा पती चाहिए? एक छोटी सी बच्ची भी जानती है कि उसे कैसा पती चाहिए. मैं ये प्रैश्ण इसी लिए बीच में ला रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप ये बात ध्यान से सुने, वरना भक्तगर्ण आदी बात सुनकर उबलने लगेंगे. राम का जीवन एक डिजास्टर है. दुरघटनाओं का एक निरंतर सिलसिला. उनका जन्म एक राजकुमार के रूप में हुआ. भावी राजा के रूप में राज जबिशेक हुआ. हाली में उनकी शादी अपनी युवा पतनी से हुई. लेकिन कुछ राजनातिक कारणों से वो जंगल पहुँच जाते हैं. जंगल में रहना, शायद आपके कुछ टीवी सीरियल इसे बड़े रोमैंटिक जीवन जैसा दिखाते हूँ. जंगल में रहना कोई रोमैंटिक अनुभम नहीं है, मेरा यकीन कीजिए. मैं खुद, मैं खुद अकेले कई हफतों तक जंगल में अकेला रहा हूँ. जंगल में जो मिला उसी से पेट भर कर. तीन-चार हफतों बाद जब मैं वापस शहर पहुचा, तो लोग मुझे पैचान नहीं पाए. ऐसा होता है जंगल का जीवन. तो एक युवा पत्नी, वो आदिवासी महिला नहीं है, एक राज-कुमारी है. उनके साथ जंगल में रहना कोई रोमान्स भरा जीवन नहीं, बलकि बहुत कठिन जीवन है. ये जानते हुए कि ये कितना कठिन होगा, छोटा भाई दोनों की मदद के लिए उनके साथ चल देता है. क्योंकि उसे पता है कि इस युवास्त्री के साथ उन्हें जंगल में कि बहुत प्यार करते हैं, वो उदासी के हालत में ही पैदल पूरा सफर तै करते हैं. सफर आसान नहीं था, और उन्हें ये भी नहीं पता कि उनकी पत्नी जिन्दा है या मर चुकी है, या किस दशा में है, वो पैदल पूरा सफर तै करते हैं. तमिल लोगों की एक फौज तय प्यार करते हैं, समुद्र पार करते हैं, एक सुंदर शहर को जला देते हैं, बहुत सारे लोगों को मार डालते हैं, अपनी पत्नी को वापस लेकर घर लोटते हैं, अब उनकी पत्नी गर्भवती हैं, सोनो ग्राम तो होता नहीं था, तो वो ये नहीं जानते कि लड़का है, या लड़की, या लड़के, या लड़कियां, या क्या है, एक राजा के लिए बहुत जरूरी है, एक राजा के लिए बेटे का होना बहुत जरूरी होता था, क्योंकि उन्हें एक उत्तराधिकारी की जरूरत होती थी, मगर एक बार फिर राजनेते कारणों से वो अपनी गर्भवती पत्नी को जंगल भेज देते हैं वो वहाँ जाकर दो बेटों को जन देती हैं राम को ये पता नहीं चलता फिर वो अपने ही बेटों के साथ युद्ध लड़ते हैं किसी के भी जीवन में सबसे बड़ी दुरघटना ये हो सकती है कि जाने या अन जाने में वो अपने ही बच्चों की जान ले ले ये आपके साथ होने वाली सबसे बुरी घटना होगी उनके साथ लगबग ऐसा हो ही गया था उन्होंने अपने बच्चों को लगभग मारी डाला था किसी तरह भाग इसे या परिस्थिती के कारण वो उन्हें मार नहीं पाए उन्होंने उनको मारने की पूरी कोशिश की थी बिना जाने की वो दोनों कौन है उसके बाद सीता कभी भी दोबारा उन्हें देखे बिना प्रांड त्याग देती है क्या आप इसे सफल जीवन कहेंगे नहीं लेकिन हम उनकी पूजा करते हैं आप ऐसे असफल इंसान की पूजा क्यों करते हैं क्योंकि चाहे जो भी दुरगटना होई हो उस इंसान ने कभी गुस्सा नहीं किया कभी नफरत नहीं कि उन्होंने कभी अपना सैयम नहीं खोया उन्होंने अपना संतुलन सौ प्रतिशत बनाए रखा उन्होंने अपने जीवन के सिध्धान्तों और मूल्यों का त्याग कभी नहीं किया उनके जीवन में मुसीबतें बराबर आती रहीं लेकिन वो हमेशा स्थिर और परिस्थितियों से अचूते बने रहे इन ही गुड़ों के आगे हम सिर जुकाते हैं हम उनके आगे इसलिए सिर नहीं जुकाते क्योंकि वो बहुत सफल थे वो पूरी तरह से असफल रहे लेकिन वो अपने भीतर आप चाहे कुछ भी कर लें आप उनकी भीतरी प्रकृती को बदल नहीं सकते उनके जीवन में जो हुआ उसमें से अगर कोई एक भी घटना किसी के जीवन में हो जाए तो अधिकतर लोग तूट जाएंगे है की नहीं इन में से सिर्फ एक दुरगटना किसी के जीवन में हो जाए तो वो दिमागी संतुलन खो बैठेंगे दुरगटना के बाद दुरगटना लेकिन पूरा संतुलन हम उसी गुण के सामने सिर जुका रहे हैं क्योंकि यही इनर मैनेजमेंट है अगर आप बाहर दुनिया में जाकर कुछ करना चाहते हैं तो दुनिया आपके उपर क्या पहेंकेगी इस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं होता लेकिन आप उससे क्या बनाते हैं वो सौ प्रतिशत आपका है आप किसी भी परिस्थिती में पैर रखने से इस दुनिया में किसी भी हालात का सामना करने से नहीं कत्राएंगे क्योंकि आपके भीतर आनंद की केमिस्ट्री है राम एक शांती मैए केमिस्ट्री में है चाहे आप उनके उपर कितनी भी तकलीफे भेके उसी तरह अगर आपके पास आनंद की केमिस्ट्री है तो चाहे कोई आपके उपर कितनी भी गंदगी फैके आप आनंद में ही रहेंगे